गर्मी के मौसम में पेयजल की समस्या से निपटने के लिए नगर के वार्डों में कुएं बावड़ी की साफ सफाई की तैयारियां की जा रही है।
जिन वार्डों में पेयजल समस्या अधिक है, उन वार्डों में बावड़ियों की साफ सफाई कर पानी की टंकियां रखी गई, जिसके जरिए वार्ड वासियों को पानी उपलब्ध कराया जा सके। नगर परिषद अध्यक्ष प्रतिनिधि राजेंद्र सिंह यादव ने कहा कि इस साल कम वर्षा के कारण उत्पन्न जल संकट को देखते हुए कुएं बावड़ी को साफ सफाई कर पानी की टंकियां रखवा कर वासियों को पानी उपलब्ध कराया जा रहा है। कसरावद नगर के पहाड़ी क्षेत्रों में भी जल की समस्या आ रही है, जिसे परिषद गंभीरता से लेकर वहां भी जल्द से जल्द जल स्रोत की कमी को दूर किया जाएगा। कसरावद से अकिल खान की रिपोर्ट।
कसरावद नगर में जल स्रोत की जो कमी हो रही थी, इसकी आपूर्ति नगर परिषद के द्वारा कहाँ कहाँ?
कसरावद नगर परिषद के द्वारा हमारे जितने भी कसरावद शहर के पुराने जल स्रोत हैं उनकी साफ सफाई करके उनको उपयोग में पुनः लिया जा रहा है। उनका पूर्ण जीर्णोद्धार हमने किया है और उनमें सब में मोटर डाल के ताकि हमारे नगरवासियों को पेयजल की कोई कमी नहीं हो। इसी प्रकार से हमने वार्ड नंबर 1, 2, 3, 4 में, 5 में हमने और 6, 7, 8 में टंकियां रख के और उनको टैंकरों से हम पानी की आपूर्ति करके और नगर के पेयजल की जो तकलीफ़ है उसको दूर करने का काम कर रहे हैं। और साथ ही हमने कैलाश कुंड वाली बावड़ी, हमारे सब्जी मंडी की बावड़ी, इसी प्रकार से लोहार कुआं, तहसील के पीछे का कुआं, जैन मंदिर वाला कुआं, हमारे अहीर कुआं, ऐसे सभी कुओं को की साफ सफाई करवा के उनके जल को वापस उपयोग में लेने का काम किया है। नगर परिषद के द्वारा इन पर लगातार मॉनिटरिंग की जा रही है, उनकी साफ सफाई की जा रही है और साफ सफाई करके उनको आज व्यवस्थित कर दिया गया है। आज वो सभी हमारे जल स्रोत जो पुराने हैं, जो प्राचीन जल स्रोत हैं, वो सब उपयोग में आने लगे हैं और हमारे नगर की जनता की पेयजल की बहुत सारी समस्या का निदान इससे हुआ है।
जैसे बहुत से वार्ड और भी है कि जहाँ जल स्रोत की कमी हो रही है, उसके लिए नगर परिषद क्या प्रयास कर?
हम आगामी समय में हमारे साथ एक सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि जो पहाड़ियों पर हमारे नगर के जो लोग जो पहाड़ियों पर बसे हैं वहाँ पानी की दिक्कत ज़रूर हो रही है। हम आगामी समय में वहाँ के लिए ट्यूबवेल की प्लानिंग कर रहे हैं कि ट्यूबवेल खुदवा कर वहाँ पानी पहुँचाएँ ताकि हमारी जनता को परेशानी न हो और उनको पानी के लिए इधर उधर भटकना नहीं पड़े।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।